हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं पुष्पा राजपूत आप सबको अपनी चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बने रहिए आप मेरी चैनल के साथ में। और मैं आज लेके आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट जो हरी मिर्च का अचार है और ये सालों सालों तक ख़राब भी नहीं होने वाला। तो मैं इसके कुछ सीक्रेट है जो मैं आपको आज शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स, जो हरी मिर्च का अचार है, इस समय सर्दियों में हमारे यहाँ बहुत अच्छी हरी मिर्च आती है, मोटी वाली। अभी मैंने पिछले बार वीडियो डाला था तो मैंने पतली हरी मिर्च का अचार डाला हुआ था और आज मैं मोटी मिर्च का अचार रखना बताऊंगी और किस तरह से यदि आप रखेंगे तो ये हमारा अचार काफ़ी समय तक चलेगा और बहुत ही कम तेल में और बहुत अच्छे से बन के तैयार भी होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मसाले लिए हुए मैंने मेथी, जीरा, सौंफ, थोड़ी सी अजवाइन, काला नमक, धनिया और मैंने लिए लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी मैंने लिए चने की दाल और मूंगफली के कुछ दाने लिए हुए हैं और इसमें मैंने डाल दिया है भर के सौंफ और मेथी आपको अवश्य लेना है। तो सारे सामग्री को हम पहले अच्छे से इसको भूंज लेंगे और भूंज करके इसको हम दरदरा पीस लेंगे। अब हमें लेना है हरी मिर्च। मिर्च जब आप लें तो इसको पहले से ही धुल के रख दें और इस तरह से इसको कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना ताकि इसमें ज़रा सी भी नमी ना रह पाए। नमी यदि रहेगी तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा, फिर आप में मुझे बाद में कंप्लेन मत करना कि मेरा अचार ख़राब हो गया था। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यदि धूप है इस समय तो फ़िलहाल धूप नहीं निकल रही है तो आपको क्या करना है, फ़ैन के नीचे इसको फैला देना है और कपड़े से इसको अच्छे से पोंछ लेना है। फिर आपको लेनी है चाकू और चाकू से आपको हरी मिर्च में बीच में अच्छे से इस तरह से चीरा लगा देना है, क्योंकि आज मैंने बताया है कि आज मैं बताऊंगी आपको भरमा मिर्च का अचार कैसे रखते हैं। तो इस तरह से अपने हमने सारी मिर्चों को बीच से कट कर लिया फ्रेंड्स। और यदि आप मेरे वीडियो में नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और यदि वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड तक शेयर करें। तो इस तरह से हमने सारी मिर्च को बीच से चीरा लगा लिया है। आप चाहें तो इसके बीज निकाल सकते हैं और आप चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं। ये जो मिर्च होती है ना, ज़्यादा बहुत तीखी नहीं होती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अब हमें लेना कढ़ाई, कढ़ाई में डालना सरसों का तेल और तेल हल्का सा तब ठंडा हो जाए तो इसमें डाल देंगे लहसुन और एक चुटकी हम हींग और चाहें तो आप हल्दी भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अब आपको सारे मसालों को मिला करके मिर्च में जो हमने चीरा लगाया था उसमें सारा मसाला भर देंगे और इस तरह से आपको जिस बर्तन में डालना हो उस बर्तन को भी अच्छे से आपको धुल के सुखा लेना है और इसमें भर के रख देना है सारी मिर्च। और जो आपका मसाला बचे ना, वो मसाला भी उसमें आपको डाल देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा अचार बनके एकदम तैयार हो चुका है। अब मैं इसके सीक्रेट बताऊंगी कि आप इसको लंबे समय तक कैसे रख सकते हैं। तो आप यदि धूप निकाल रही है तो इसको कुछ दिन धूप में रख दें, एक दो दिन के लिए, ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत नमी रह गई हो वो सारी सूख जाए। और नहीं यदि आपके पास धूप निकल रही तो आपको क्या करना है कि आपको लेना है इसमें एक जो को लकड़ी जल जाती है ना तो जो कोयला होता है, उस कोयले को लेना है। अभी तो फ्रेंड्स देखिए जो मैंने तेल पकाया हुआ तो मैंने पहले भी बताया कि बहुत कम तेल में आज ये अचार बना के दिखाऊँगी। तो मैंने इसमें ज़रा सा ही तेल लिया हुआ है और तेल में मैंने डाल दिया था लहसुन और हींग तो हम इसको डाल देंगे। अब आपको क्या करना है कि जो मैंने पहले बताया है ना कि लहसुन, वो सॉरी, देखिए अचार मेरा ये बन के एकदम तैयार हो चुका है। लकड़ी का जला हुआ कोयला, जो लकड़ी जल जाती है ना उससे कोयला होता है तो हम कोयला को लेंगे और इस तरह से हम गैस में रख देंगे। जब अच्छे से एकदम लाल हो जाए तो बस उस कोयले से हमें एक सीक्रेट काम करना है। इससे हमारा अचार कई महीनों तक ख़राब नहीं होगा। आप चाहें तो सालों साल भी इसको रख सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान प्रोसेस है, आपको इसको ज़रूर करना है ताकि आपका अचार ख़राब ना हो पाए। तो देखिए आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि मैंने इसको कोयला को रख दिया है गैस में गर्म होने के लिए। अब हमें क्या करना है कि इस कोयले को हमें ले जा कर के रख देना है इसी तरह से इसी बर्तन में जिसमें हमने अचार रखा हुआ है। और इसको बीचों बीच रखना है, ये नहीं कि किनारे रख दे, नहीं तो आपका बर्तन ही आपका टूट जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दी एक बूंद सरसों के तेल की। अब इसमें हम डाल देंगे ज़रा सी हींग और बस इसको हमें कवर कर देना है। यदि आपके पास इसका ढक्कन है तो आप ढक्कन लगा सकते हैं या फिर इस तरह से ऐसा कोई बर्तन रखना है ताकि इसकी जो अंदर का ये धुआँ है ना बाहर ना निकल सके। अब मैं इसको दिखाऊँगी कि इसका धुआँ जो है देखिए सारे पूरे कंटल के अंदर चला गया है और ये अचार में हमारे एकदम मिक्स हो चुका है। तो इस तरह से ये करने से हमारा अचार काफ़ी लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। तो ये आपको फ्रेंड ज़रूर करके देखना है। इस तरह से यदि आप करेंगे तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। और यदि धूप निकल रही तो इसको धूप ज़रूर दिखा दें। ये देखिए हरी मिर्च का भरमा अचार हमारा बिल्कुल रेडी है। अब आपको जिसको भी, जिसमें भी पसंद हो पराठे या सब्ज़ी पूड़ी में आप इसको ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी कैसी लगी आप सबको कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और इस तरह से आपको बस फिर कुछ समय के बाद कोयले को निकाल देना है और बस इसको रख देना है आपको बंद करके। तैयार है हमारा आज का अचार। बस आज के लिए इतना ही, कल फिर लेके आऊँगी नई रेसिपी।